अभी इस वीडियो में संख्या आठ का डिवाइड करना सीखना है। किसमें डिवाइड करना है? दो सौ पैंतालीस में। इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या दो सौ पैंतालीस डिवाइड आठ या दो सौ पैंतालीस बटे आठ। अब देखिए, जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, पहले हम उसको समझने का प्रयास करते हैं। आठ का डिवाइड कब कर पाएँगे, कब शुरू कर पाएँगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। यानी यहाँ पर सर्वप्रथम आपको यह क्लियर होना चाहिए कि किसी भी संख्या के डिवाइड की शुरुआत कैसे करनी है। एक अंक की संख्या एक अंक के साथ तुलना करो, क्या ये आठ से बड़ा है? नहीं है, अगला अंक शामिल कर लो। आठ से बड़ा है, यस। आठ का पहाड़ा कितनी बार लें कि चौबीस से बढ़ाना है, लगाओ दिमाग। तो एक आठ आठ बे आठ होड़े तीन आठ चौबीस, तीन बार लेते हैं तो चौबीस खुद आ जाता है। फिर घटाया, कुछ नहीं बचा, ऊपर से एक अंक यहाँ नीचे ले आते हैं। यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, समझने की बात है, वो क्या है? देखिए, डिवाइड में एक स्टेप कंप्लीट कैसे होता है? संख्या को घटाया, ऊपर से एक डिजिट यहाँ नीचे लेके आ गए, एक स्टेप कंप्लीट हो गया। और ध्यान क्या रखना है, एक टाइम में, एक बार में एक स्टेप ही कर सकते हैं। अब ये हमारी फाइनल संख्या बनी है, क्या ये आठ से बड़ी है? नहीं है, तो फिर डिवाइड कितनी बार होगा आपका? जीरो बार होगा। फिर हमने घटाया, अब आगे डिवाइड करने के लिए हम क्या करेंगे, पॉइंट लेंगे और इसके साथ जीरो लिख देंगे। कितना बन गया? पचास। अब आठ का पहाड़ा कितनी बार लें कि पचास से बढ़ाना है, लगाओ दिमाग। तो आठ संग आठ, छः आठा कितना आता है? अड़तालीस। चार आठा बत्तीस, पाँच आठा चालीस, छः आठा अड़तालीस। फिर माइनस किया, कितना आ गया? दो, पॉइंट लगा रखा जीरो, भाग गया दो बार, कितना आ गया? सोलह, माइनस किया आ गया चार, पॉइंट लगा रखा जीरो आ गया, भाग गया पाँच बार, कितना आ गया? चालीस, माइनस किया, फिर आपका यहाँ पर कुछ नहीं बचा, यानी डिवाइड कंप्लीट हो गया। ये आपका क्या है answer, कितना आ रहा है? Thirty point six two five. Okay, आसान है।